आज शाम होते ही ठंडक काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी और सबकी फरमाइश पे मैं आप लोग के लिए मटर आलू की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ। मटर की ये रेसिपी एक बार आप बना लेंगे तो आप हर बार बनाना पसंद करेंगे फ्रेंड्स। और मटर का सीज़न है और मटर की ये रेसिपी नहीं खाए तो आपने कुछ भी नहीं खाया। सर्दियों के मौसम में ताज़े ताज़े मीठे मीठे मटर मिलते हैं, फ्रोज़न मटर में वो बात नहीं होती है। तो इस मटर से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम यूनिक रेसिपी फ्रेंड्स मैं बनाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने एक कटोरी मटर लिया है और दो आलू को अच्छे से छील के इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेना है। अगर आपके पास बॉयल आलू है तो आप इसमें बॉयल आलू भी डाल सकते हैं। और आलू को कट करने के बाद इसे अच्छे से हमें धो लेना है। आलू का जो स्टार्च होता है ना, उसे अच्छे से हमें धोकर निकाल लेना है। तो इस तरीके से मैंने सारी चीज़ों को बढ़िया से धो लिया है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। तो यहाँ पे मैंने एक ले लिया है ग्राइंडिंग जार, उसमें डाल देते हैं आलू और मटर। तो इसे हम बिना पानी डाले एकदम बारीक करके पीस लेंगे। मिक्सी को रुक रुक के चलाएंगे तो इस तरीके का ये देखिए पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत ही बारीक हमें पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। तो इसे एक बाउल में हम निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स, मटर की घुगनी की रेसिपी, निमोना की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं। रेसिपी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो जार में थोड़े बहुत जो मटर का पेस्ट बचा था ना, उसे हम निकाल लेते हैं। तो सारे मटर को मैंने निकाल लिया है, इसे एक बार हम मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें डालने के लिए मैंने यहाँ पे आधी कटोरी चावल का आटा लिया है। आप इसकी जगह मैदा ले सकते हैं, कॉर्नफ्लावर ले सकते हैं, तो जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप इसमें डाल सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लें। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यूनिक रेसिपी बनने वाली है। वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें और सर्दी के मौसम में इसका एंजॉय करें। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बनने वाली है। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक देते हैं दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए। तब तक चलिए हम चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे ले लिया है मैंने कदम, धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, लहसुन और अदरक। तो फटाफट से हम ये तीखी चटपटी सी चटनी बनाकर तैयार कर लेते हैं। आप सिर्फ धनिया टमाटर की भी चटनी बना सकते हैं। मेरे पास ये कदम अवेलेबल था ना, तो मैंने कदम की चटनी बना लिया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटनी बनती है। अच्छे से धोकर सारी चीज़ों को कट कर लेना है। फ्रेंड्स, कदम की और भी चटनी की रेसिपी, कदम की खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी, सब्जी की रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है, आप चाहें तो जाकर विजिट कर सकते हैं। मैं रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो यहाँ पे लहसुन को मैंने छील लिया है, अदरक को भी कट कर लिया है और मिर्ची के हम दो टुकड़े कर लेंगे। इस तरीके से सारी चीज़ों को हमें कट कर लेना है। और मैं कदम दिखाती हूँ किस तरीके का कदम होता है। तो इस तरीके का कदम का फल होता है, इसे आप फल कह सकते हैं या फिर फूल कह सकते हैं। कदम के पीले कलर का होता है। बहुत ही ज़्यादा इसकी टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होती है, चटनी बनती है, खट्टा मीठा फ्लेवर होता है इसका पक जाने के बाद। तो इस तरीके से मैंने इसको छोटे छोटे टुकड़े में कट कर लिया है। और ये जो दाग दिख रहा है ना, वो सड़ा नहीं है फ्रेंड्स। इस तरीके से कदम में दाग लग जाते हैं। तो इस तरीके से हमें इसे कट कर लेना है और इसे एक बार और धो लेना है।
तो कदम को इस तरीके से कट कर लेना है। कदम के अचार की रेसिपी भी मैंने चैनल पे अपलोड किया हुआ है, रेसिपी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो सारी चीज़ें हमने कट कर लिया है। तो चलिए फटाफट से इसकी चटनी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे ग्राइंडिंग जार लिया है और इसमें हम डाल देते हैं धनिया, पुदीना और कदम, लहसुन, मिर्चा। धनिया, पुदीना और कदम की चटनी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, बहुत यूनिक रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो सारी चीज़ें ग्राइंडिंग जार में डालने के बाद इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। इसके बाद हम इसमें डालेंगे हींग। हींग से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है और पाचन के लिए सही रहता है। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच से भी कम सरसों का तेल। सरसों का तेल आप इसमें जरूर डालें फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया चटनी बनकर तैयार होती है। एक चम्मच जितना हम इसमें पानी डालेंगे और इसकी चटनी बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं चटनी की जो थिकनेस है ना एकदम परफेक्ट है। आप चाहें तो इस तरीके की चटनी रख सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैं इसमें पानी मिलाऊंगी ताकि चटनी थोड़ी सी पतली हो जाए। तो इसे एक बाउल में हम निकाल लेते हैं और ग्राइंडिंग जार में जो थोड़ी बहुत चटनी लगी है ना उसमें थोड़ा सा पानी डालकर बाकी बची चटनी निकाल लेंगे। तो इस तरीके से कुछ भी वेस्ट नहीं होगा और चटनी भी हमारी थोड़ी सी पतली हो जाएगी। और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हमने कदम, धनिया, पुदीना की चटनी बनाकर तैयार किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटनी बनती है, किसी भी पकौड़े के साथ, समोसे के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये चटनी बनती है। थोड़े बहुत कदम के टुकड़े हैं ना वो अच्छे लगते हैं खाने में। तो इस तरीके से मैंने बहुत ही चटपटी टेस्टी सी कदम की चटनी बना लिया है और इधर हमारी चटनी भी बन गई है। चलिए हम देख लेते हैं। मटर आलू का जो हमने पेस्ट बनाकर रखा था ना वो कम से कम 10 से 15 मिनट हो गए हैं, रेस्ट होने के लिए मैंने छोड़ दिया था। चलिए देख लेते हैं। तो ये देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फूल गया है। चावल का आटा इसमें हमने डाला था ना तो इसकी वजह से ये अच्छे से फूल गया है। इसको और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैंने एक छोटू सा फ्राइंग पैन गर्म होने के लिए रख दिया। उसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल और इसमें डाल देंगे काला सरसों और सफ़ेद तिल। तो आधी छोटी चम्मच के इतना हमें सारी चीज़ों को डालना है। अच्छे से हम थोड़ा सा इसे तड़का लेते हैं। जैसे ही सरसों का कलर चेंज हो जाए और तिल का भी कलर चेंज हो जाए तो तड़के को, गर्मा गर्म तड़के को हम इस बैटर में डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा। फ्रेंड्स ये जो नाश्ता है इसे मैं दो तरीके से बनाने वाली हूँ। बहुत ही ज़्यादा ईजी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। तो वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। तो इसमें हम कुछ मसाले डाल देते हैं, जैसे कि स्वाद के अनुसार नमक, हींग डालेंगे। मटर की वजह से इसमें हींग ज़रूर डालें। ज़ीरा पाउडर डाल देते हैं। कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, इससे चटपटा सा फ्लेवर आएगा। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। तो चाट मसाला आपको जितना चाहिए उतना इसमें डाल सकते हैं। इसमें सारे मसाले होते हैं, इसलिए इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसके साथ ही हम इसमें कूटा हुआ अदरक डालेंगे या फिर अदरक का पेस्ट डाल सकते हैं। ये नहीं है तो आप सौंठ का पाउडर डाल सकते हैं, यानी कि अदरक का पाउडर। सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है ना देखने में। तो सारी तैयारी हो गई है, इसमें हम इनो मिलाएंगे।
तो इनो को हम आधा ही डालेंगे, यानी कि दो चम्मच जितना होते हैं इनो, तो आधा ही हमें इनो यूज़ करना है, इससे ज़्यादा हमें इनो को नहीं डालना है। बाकी बचे इनो को हम बाद में यूज़ कर लेंगे और इस पैकेट को इस तरीके से पैक करके अच्छे से रख देंगे ताकि हम बाद में यूज़ कर सकें। और सारी चीज़ों को अच्छे से हम इनो के साथ मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सारी चीज़ों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। देखने में ये कितना ज़्यादा स्मूथ लग रहा है। तो इसको रखने के लिए मैंने यहाँ पे ये देखिए प्लास्टिक का बॉटल लिया है, छोटा वाला बॉटल लेना है और इसके ढक्कन को इस तरीके से होल बना देना है। छोटा बड़ा जिस तरीके का आप होल चाहते हैं ना उस तरीके से इसमें बना सकते हैं। कोई सा भी बॉटल लें, लेकिन बॉटल सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा टाइट वाला बॉटल नहीं लेना है। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है प्लास्टिक। प्लास्टिक के नीचे वाले पार्ट को हमें थोड़ा सा कट कर लेना है और जो मटर वाला बैटर बनाया था ना इस प्लास्टिक में भरना है। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से ये रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल भी आपको कोई सी भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और इस बॉटल में हमें भरना है। तो इस तरीके से अगर आप स्पून से डालते हैं ना तो सारा बैटर नीचे गिर जाएगा, बॉटल के अंदर बिल्कुल भी आसानी से नहीं जाएगा। इस तरीके से आप बॉटल के अंदर आसानी से ये बैटर डाल सकते हैं। तो ये टिप्स भी हो गई आपके लिए। तो इस तरीके से बहुत ही आसानी से सारे बैटर है ना इस बॉटल के अंदर हमें भर लेना है। फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूं, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा। अगर आपको नहीं पसंद आए ना तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कीजिएगा ज़रूर, इससे मुझे पता चलता है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई या नहीं आई। तो जो भी बैटर है ना इस प्लास्टिक के बॉटल में मैंने भर दिया है, बहुत ही आसानी से भर जाते हैं और इस तरीके से इसका ढक्कन लगा देंगे। तो देखिए कितना बढ़िया से ये बॉटल मैंने भर दिया है। और चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। गैस का जो फ्लेम है मीडियम टू हाई पे रखना है। तेल अच्छे से गर्म हो जाना चाहिए और इस तरीके से बॉटल को पुश करेंगे ना और छोटे छोटे टुकड़ों में इसे कट करते जाएं। आपको दो तरीके से इसे बनाना बताऊंगी। तो इस तरीके से आप कट करके भी बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और एक और तरीका मैं बताऊंगी, लेकिन इसे हमें पहले अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए फटाफट से ये भूनकर तैयार हो जाते हैं, बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से फ्राई हो गए हैं और इसका जो कलर है ना देखने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो इसे हम फटाफट से निकाल लेते हैं क्योंकि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है ना बहुत ही जल्दी हो जाता है। तो इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। ये देखिए बॉटल को आप पुश करेंगे ना तो इस तरीके से ये देखिए लेयर्स में निकलेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये जो नाश्ता है ना बनकर तैयार हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से दोनों साइड से उलटते पलटते हुए भून लिया है, बहुत ही आसानी से भून जाते हैं। और इसका जो कलर है ना एकदम नेचुरल आता है, देखने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। तो इस तरीके से इसे अच्छे से भूनकर मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। ये जो नाश्ता है ना इसे बनाने का मैंने दो तरीका आपको बताया है, जो भी आपको तरीका पसंद है आप उस तरीके से इसे बना सकते हैं। तो सभी को मैंने निकाल लिया है और आप देख सकते हैं लुक वाइज ये कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, देखने में कितना ज़्यादा चटपटा और क्रिस्पी लग रहा है। तो इस तरीके से ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाते हैं और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगते हैं। तो चलिए हम दूसरा नाश्ता भी बनाकर तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे फ्राइंग पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे, एक छोटा चम्मच ऑयल डालना है।
और बचा हुआ जो बैटर है ना उसे हम डाल देंगे। तो इस तरीके से भी आप ये नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। अच्छे से हमें इसे फैला देना है, जितना बड़ा पैन है ना उतना बड़ा हमें इसे फैला लेना है और साइड साइड में इसके ऑयल डाल देना है। तो इस तरीके से भी आप ये नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं। इसे ढक देते हैं ताकि ये अच्छे से पक जाए। तो बहुत ही आसानी से ये जो नाश्ता है ना बनकर तैयार होता है। और ये देखिए कितनी बढ़िया से ये पैन को छोड़ रहा है ना, तो इसे हम इस तरीके से पलट देंगे। बहुत ही आसानी से ये देखिए पलट जाते हैं, बिल्कुल भी इसे पकने में टाइम नहीं लगता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो इसके किनारों पे भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा देते हैं और इसे ढक देते हैं। तो इस तरीके से हमें इसे उलटते पलटते हुए दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से ये पक गया है और बहुत ही ज़्यादा देखने में बढ़िया लग रहा है ना, उसी तरीके से ये खाने में भी लगता है और इसको बनाने में तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और लुक वाइज कितना बढ़िया ग्रीन कलर का लग रहा है। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगे तो भी बताइएगा, ना अच्छी लगे तो भी ज़रूर बताइएगा। और आपने कभी ये नाश्ता बनाया है या नहीं बनाया है वो भी ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से इसे भी हम सर्व कर लेते हैं। और ये अच्छे से पक गया है, दोनों साइड से बढ़िया से पक गया है। तो दोनों नाश्ता को हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और गर्मा गर्म ये दोनों नाश्ते बनकर हो गए हैं तैयार। दो तरीके से मैंने इसे बनाना बताया है, जो भी आपको तरीका पसंद हो ना आप उस तरीके से इसे बना सकते हैं। तो चलिए मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितनी आसानी से कट हो रहा है ना। थोड़ा सा ये क्रिस्पी है और गर्म है ना, इसलिए मैं थोड़ा सा इसे अच्छे से टच नहीं कर पा रही हूँ। आप ठंडा होने के बाद इसे कट करें, बहुत ही आसानी से ये कट हो जाते हैं। और आप देख सकते हैं गर्मा गर्म ये मज़ेदार सा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। सर्दियों के मौसम में रजाई में बैठकर टीवी देखकर ये नाश्ता आप खाइए, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए, सभी को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो इस तरीके से हम इसे छोटे-छोटे टुकड़े में भी कट कर सकते हैं। तो जिस तरीके से आपको इसे खाना है उस तरीके से कट करके खाएं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बनी है, तो एक बार आपको ट्राई करना तो बनता है फ्रेंड्स, ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और जो हमने कदम की चटपटी सी चटनी बनाकर तैयार किया था ना, उसे भी हम सर्व कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है, उतना ही ये खाने में भी लगता है। और इस नाश्ते के साथ तो बहुत ही बढ़िया कॉम्बिनेशन है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। और इसकी जो क्रिस्पीनेस है मैं आपको सुनाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया, छूने से ही आपको पता चल रहा होगा कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है। बहुत ही ज़्यादा चटपटा क्रिस्पी ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। उम्मीद करती हूँ आपको ये भी रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। इसे भी मैंने दो तरीके से आपको बनाना बताया है। आपने कभी इस तरीके से नाश्ता बनाया है या नहीं बनाया है वो भी ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। मैं आपके कमेंट का वेट करूँगी। चलिए मैं आपको इसे खाकर दिखाती हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसे भी मैं आपको खाकर दिखाती हूँ। ये जो चटपटी सी चटनी है ना, इसके साथ डिप करके बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। खाकर तो मज़ा ही आ गया फ्रेंड्स, यकीन मानिए एक बार आप इस रेसिपी को बना लेंगे ना तो पूरी सर्दी आप यही रेसिपी बनाना चाहेंगे।
उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। दो तरीके से मैंने matar ka nashta आपको बनाना बताया है, तो जो भी आपको तरीका पसंद है उस तरीके से आप इसे बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, पहली बार मेरी रेसिपी देख रहे हैं और अगर आपको रेसिपी पसंद आए ना तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा फ्रेंड्स, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.